नमस्कार बच्चों, मैं विकास, स्वागत है आपका Study Meri Zid में। आज आपका हिंदी में टॉपिक है लिंग, और इस टॉपिक से आपके एग्जाम में एक या दो प्रश्न आने अनिवार्य होते हैं। तो इस वीडियो में आज हम जानेंगे आखिर में लिंग कहते किसे हैं और ये कितने प्रकार के होते हैं, उनके नियम जो आपको दिए गए हैं एक एक करके हम नियम के बारे में चर्चा करेंगे और लास्ट में हम आपको एक ऐसी ट्रिक आपको बताएंगे ताकि आपको इस ये जो नियम दिए गए हैं इन नियमों को याद करने की आपको आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात आती है आखिर में लिंग होता क्या है, लिंग कहते किसे या लिंग का अर्थ क्या होता है। तो लिंग का अर्थ होता है पहचान या फिर निशान। लिंग का अर्थ क्या होता है? चिन्ह या निशान भी कह सकते हैं या फिर पहचान भी कह सकते हैं। हम ये पहचानते हैं कि वो शब्द जो है वो स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। भाई जब कोई चिन्ह होगा तभी तो आप पहचान पाओगे कि भाई ये इस चिन्ह के कारण ये स्त्रीलिंग में जाएगा और इस चिन्ह के कारण ये पुल्लिंग में जाएगा, या उसकी कोई एक पहचान होगी। ठीक है, तो लिंग शब्द का अर्थ क्या होता है? चिन्ह, निशान या फिर हम कह सकते हैं पहचान। इतना आप समझ गए। ठीक है, अगला जो पॉइंट है वो आपका क्या है कि परिभाषा जो है आपकी लिंग की, आखिर में लिंग कहते किसे है? शब्द के जिस रूप से, शब्द के जिस रूप से ये ज्ञात हो कि वह स्त्री जाति का है या फिर पुरुष जाति का। शब्द के जिस रूप, वो शब्द है उसका जो रूप है उससे अगर ये पता चले कि वो स्त्री जाति का है या पुरुष जाति का है तो उसे हम क्या कहेंगे? लिंग कहेंगे। क्या कहते हैं? लिंग कहते हैं। और हिंदी में आपके जो लिंग होते हैं वो दो होते हैं। हिंदी में लिंग कितने प्रकार के होते हैं अगर पूछा जाए तो लिंग जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। एक तो आपका स्त्रीलिंग है और दूसरा आपका पुल्लिंग है। दो ही लिंग है हिंदी में, एक स्त्रीलिंग और दूसरा पुल्लिंग। तो आप ये तीन पॉइंट पहले आपने समझे। लिंग का अर्थ क्या होता है? तो लिंग का अर्थ चिन्ह, निशान या फिर पहचान से है। दूसरा पॉइंट है या परिभाषा जो है आपकी लिंग की, वो है कि शब्द के जिस रूप से ये पता चले कि वो स्त्री जाति का है या फिर पुरुष जाति का, उसे हम क्या कहेंगे? तो उसे हम कहेंगे लिंग। और हिंदी में जो लिंग है वो आपके दो प्रकार के होते हैं, एक स्त्रीलिंग है और दूसरा पुल्लिंग है। हम स्त्रीलिंग के बारे में भी चर्चा करेंगे और पुल्लिंग के बारे में भी चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे पुल्लिंग। आखिर में पुल्लिंग किसे कहेंगे? तो वे शब्द जो पुरुष जाति का बोध कराते हैं, जिनसे हमें ये पता चले कि ये पुरुष का है, तो हम उसे क्या कहेंगे? पुल्लिंग कहेंगे। तो पुरुष जाति का बोध कराने वाले जो शब्द होते हैं उन शब्दों को हम क्या कहते हैं? उन्हें हम पुल्लिंग कहते हैं। जिन शब्दों से ये पता चले ये पुल्लिंग है, यानी पुरुष जाति का है, उसे पुल्लिंग कहेंगे। ठीक है, अब पुल्लिंग शब्द के कुछ नियम दिए गए हैं, कौन-कौन से हैं? आ, आओ, पा, पन और ना। अगर ये प्रत्यय किसी भी शब्द के बाद लगे हैं, कौन-कौन से वो प्रत्यय हैं? आ, आओ, पा, पन, ना। अगर ये प्रत्यय लगे हैं तो वो शब्द कैसा है? तो वो शब्द आपका पुल्लिंग है। जैसे यहां दिया गया है मोटा, यानी आ आ रहा है अंत में प्रत्यय। चढ़ाव, आओ आ रहा है, बुढ़ापा, पा आ रहा है। इसी तरीके से और भी शब्द हैं, बचपन, ना पन आ रहा है। तो इस तरीके से जो प्रत्यय दिए गए हैं, अगर ये प्रत्यय किसी भी शब्दों के अंत में जुड़े हैं और आपसे उन शब्दों से पूछा जाए कि बताओ इसमें स्त्री जाति का कौन सा है और पुरुष जाति का कौन सा है, तो या पुल्लिंग कौन सा है, स्त्रीलिंग कौन सा है, तो वो हमेशा कैसा रहेगा? पुल्लिंग ही रहेगा। जिन शब्दों के अंत में आ, आओ, पा, पन, ना ये प्रत्यय जुड़े हों तो वो शब्द कैसे होंगे? तो वे शब्द आपके पुल्लिंग होंगे। पहला नियम। दूसरा नियम आपका कहता है कि पर्वत हो, महीना हो, दिन हो, ग्रह हो, पर्वतों, महीनों, दिनों, ग्रहों, इनके नाम हमेशा कैसे होते हैं? पुल्लिंग में होते हैं। ये हमेशा आपके पुल्लिंग में ही रहेंगे, चाहे वो महीने का नाम हो, पर्वत का नाम हो, दिनों के नाम हो। जैसे विंध्याचल, अब विंध्याचल क्या है? पर्वत है। पर्वतों के नाम मैंने बताया किसमें जाएंगे? पुल्लिंग में जाएंगे। हिमालय सोमवार दिन का नाम है, वैशाख महीने का नाम है, चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, ये सभी किसमें जाएंगे? तो ये सभी आपके पुल्लिंग में जाएंगे। इसी प्रकार मंगल एक ग्रह का नाम है। तो दिनों के, महीनों के, पर्वतों के, ग्रहों के अगर ये नाम आ रहे हैं तो वो नाम किसमें होंगे? आपके पुल्लिंग में होंगे। ठीक है, अगला नियम है आपका, पेड़ों, अनाजों, द्रव्य पदार्थों, रत्नों, देह के अवयवों, जल स्थलों के नाम पुल्लिंग में होते हैं। किसी पेड़ का नाम हो, किन्हीं अनाज का नाम हो, कोई द्रव्य पदार्थ हो या कोई रत्न हो या फिर कोई देह के अवयव पार्ट्स ऑफ बॉडी हो, उनके अगर नाम दिए जा रहे हैं तो वो किसमें होंगे? तो वो सभी आपके पुल्लिंग में होंगे। जैसे पीपल पेड़ का नाम है, नाम है तो भाई पुल्लिंग। बाजरा अनाजों के नाम, घी यानी द्रव्य पदार्थों के नाम, हीरा, रत्न, हाथ, शरीर के अवयव, समुद्र, ये आपके जल स्थल है। तो यदि पेड़ों के, अनाजों के, द्रव्य पदार्थों के, रत्नों के, देह के अवयवों के इस तरीके से आपको पूछा जाए, बताओ इनमें कौन सा लिंग है, तो कौन सा होगा? तो वहां आपका पुल्लिंग हो जाएगा। ठीक है, अगला है नियम चार कि वर्णमाला के अनेक अक्षरों के नाम पुल्लिंग होते हैं। वर्णमाला के कई ऐसे शब्द होते हैं जिनके नाम पुल्लिंग होते हैं, जैसे अ, उ, ए, ओ, क, ख, ग, ध, च, छ, य, र, ल, व, श। ये सभी आपके जितने भी अंग्रेजी वर्णमाला दिए गए हैं अक्षर, वो सभी कैसे हैं? पुल्लिंग शब्द है। तो यहां आप समझ गए पुल्लिंग किसे कहते हैं। तो वे शब्द जो पुरुष जाति का बोध कराते हैं उन्हें पुल्लिंग कहते हैं, और इसके नियम दिए गए हैं आपको जो मैंने आपको बता दिए। अब बढ़ते हैं हम आपका अगला जो है आपका स्त्रीलिंग। स्त्रीलिंग क्या होते हैं? तो वे शब्द जो स्त्री जाति का बोध कराते हैं उन्हें हम क्या कहेंगे? तो उन्हें हम क्या कहते हैं? स्त्रीलिंग कहते हैं। ठीक है, नियम दिया गया है, भाषा हो, बोली हो, लिपियां हो, नदियां हो, तिथियां हो, नक्षत्रों, इनके नाम हमेशा किसमें होते हैं? तो वो हमेशा स्त्रीलिंग शब्दों में होते हैं। जैसे हिंदी, पंजाबी, यमुना, गंगा, पूर्णिमा, अश्वनी नक्षत्र है। इन सभी के नाम आपको किसमें मिलेंगे? तो ये सभी नाम आपके मिलेंगे स्त्रीलिंग शब्दों में। ठीक है, तो वे शब्द जो स्त्री जाति का बोध कराते हैं उन्हें हम स्त्रीलिंग कहते हैं। किसी भाषा का नाम हो, बोली का नाम हो, लिपियों के नाम हो, नदियों के नाम हो, तिथियों के नाम हो या नक्षत्रों के नाम हो, इन सभी के नाम आपके किसमें दिए जाएंगे? स्त्रीलिंग शब्द में। अब कुछ शब्द दिए गए हैं जिनमें हम कुछ शब्द ऐसे हैं कि आ प्रत्यय लगाने से उनके स्त्रीलिंग बनते हैं और कुछ प्रत्यय त्रा लगाने से उनके स्त्रीलिंग बनते हैं।
अब जैसे प्रिय शब्द है, प्रिय शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? प्रिया होगा। और ये आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बाल शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो बाल का हो जाएगा बाला। पूज्य का क्या होगा? तो पूज्य का हो जाएगा पूज्या। आचार्य का क्या होगा? तो आचार्य का आचार्य हो जाएगा। कर्ता का कर्त्री, धाता का धात्री, नेता का नेत्री, और इसी प्रकार अभिनेता का अभिनेत्री। ठीक है, अब कुछ शब्द ऐसे हैं जो हमेशा ही आपके पुल्लिंग और हमेशा ही स्त्रीलिंग रहते हैं, उनमें हम नर और मादा जोड़ करके उनके हम लिंग परिवर्तन करते हैं। जैसे नर मक्खी, मक्खी का आपका पुल्लिंग क्या बनेगा? नर मक्खी कहेंगे, ना कि उसे मक्खा कह देंगे। ठीक है, इसी प्रकार नर छिपकली है, तो छिपकली का अगर पुल्लिंग बनाना हो तो नर छिपकली होगा, ना कि छिपकला हो जाएगा। ठीक है भाई, तो ऐसा तो कर नहीं देंगे, छिपकला तो नहीं कह देंगे छिपकली का, उसमें नर और मादा जोड़ देंगे। इसी प्रकार भेड़िया, भेड़िया का बनाएंगे तो क्या बन जाएगा? मादा भेड़िया। गेड़ा का बनाएंगे तो गेड़ा का बन जाएगा मादा गेड़ा, और नर कोयल का कोयल हो जाएगा। क्योंकि कोयल का जो अगर पुल्लिंग बनाएंगे तो कोयला तो नहीं कह देंगे भाई, नर कोयल कहेंगे। इसी प्रकार चील का हम चीला तो नहीं कह देंगे, अगर मछली आ जाए तो मछला तो नहीं कह देंगे। ठीक है, इस तरीके से उन्हें नर और मादा हम जोड़ते हैं। ठीक है, तो ये थे आपके स्त्रीलिंग। अब हम बात करेंगे, मैंने आपको जैसे कि बताया कि ट्रिक आपको बता रहे हैं कि कैसे हम पहचानेंगे ये शब्द जो है वो स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। इन नियमों को ना पढ़ के, मुझे भाई इन नियमों को नहीं पढ़ना है, याद नहीं हो रहे सर, तो एक ट्रिक है। ट्रिक क्या है? अच्छा, मेरा और ये शब्द दूसरा है मेरी, ये दो शब्द आप पढ़ लो। मेरा शब्द कौन यूज करता है? पुरुष भाई यूज करेगा मेरा। अब, अब आप जैसे पुरुष हो तो अब आप क्या कहोगे? मेरी तो नहीं कहोगे, मेरा ही कहोगे। मेरी कौन यूज करता है? लड़की। ठीक है, तो किन्हीं शब्दों के आगे मेरा और मेरी जोड़ने से हम स्त्रीलिंग और पुल्लिंग शब्दों की पहचान कर सकते हैं। ठीक है, मेरा जोड़ के पुल्लिंग, मेरी है तो स्त्रीलिंग। जैसे यहां पर हम शब्द जैसे आपके देखें, मान लो कोई शब्द दिया गया है, ठीक है, जैसे आपका दे दिया कुर्सी दे दिया, मैंने पूछा बताओ कुर्सी कैसा शब्द है, तो आप क्या करो, मेरा कुर्सी। भाई मेरा कुर्सी कहते हो? नहीं कहते हो। क्या कहते हो? मेरी कुर्सी। तो कुर्सी जो शब्द है वो कैसा है? तो वो स्त्रीलिंग शब्द है। कोई भी शब्द हो, किसी भी शब्द के आगे मेरा और मेरी जोड़ दो, बस आपको पता चल जाएगा वो स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग शब्द है। ठीक है, अगर जैसे यहां पर दिया गया है, कोई शब्द दिया गया है, घड़ी शब्द दिया गया है, तो मेरा घड़ी नहीं कहते, क्या कहते हैं? मेरी घड़ी कहते हैं। जैसे यहां पर आपको शब्द दिए गए थे, मान लो यहां पर दिनों के नाम दे दिए गए, मेरा सोमवार, ना कि मेरी सोमवार, यही कहोगे, मेरा सोमवार नहीं कहोगे, कहोगे मेरी सोमवार। इसी प्रकार सॉरी मेरा सोमवार कहोगे ना कि मेरी सोमवार। पंजाबी, मेरा पंजाबी कहोगे कि मेरी पंजाबी भाषा, मेरा पंजाबी भाषा नहीं होगा, मेरी पंजाबी भाषा होगा। ठीक है, तो किन्हीं शब्दों के आगे अगर हम मेरा और मेरी शब्द जोड़ते हैं तो उनसे ये क्लियर हो जाएगा ये जो शब्द है वो पुल्लिंग है या फिर स्त्रीलिंग है। तो ये जो ट्रिक है वो आपको उम्मीद है पसंद आई होगी। ठीक है, और ये जो टॉपिक है इसी के साथ ही आपका टॉपिक लिंग टॉपिक खत्म होता है। और ये जो टॉपिक से कुछ जैसे रह गया है, जैसे अपवाद टाइप रह गए हैं, वो हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे। मिलते हैं हम आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।